राधे राधे फ्रेंट्स आज हम अपने बांके बिहारी जी के लिए बहुत ही सुन्दर पिकक फेदर्स की ड्रेस बनाएंगे जो की देखने में बहुत ही प्यारी है यह ड्रेस का साइज है तीन नंबर के बाल गुपाल जी तो मेरे ठाकुर जी जिन्होंने यह ड्रेस पहनी हुई है वो दो नंबर के हैं तो आप दो नंबर के ठाकुर जी के लिए भी यह ड्रेस बना सकते हैं तो चलिए इस ड्रेस को बिना देर किये हम अपने ठाकुर जी के लिए बनाना स्टार्ट करेंगे आधिर आधिर फ्रेंड्स मेरे चैनल स्मार्ट अट गैलरी में आपका स्वागत है मैं कुसूम और आज मैं अपने ठाकुर जी के लिए मोर वाले पैटरन की ड्रेस लेके आई हूँ जो की देखने में बहुत सुन्दर है मेरे बच्चों ने इसको बहुत प्यार से सजाया है तो इससे भी पहले मैंने मोर की कैई सारी ड्रेस डाली हुई है अपलोड की हुई है आप मेरी वीडियो लिंक में जाके देख लिजीगा तीनों ड्रेस का पैटरन अलग अलग है यह पीछे के मोर वाली ड्रेस है और आगे की तरफ यह बस यह आगे एक पैटरन है पीछे मोर वाले ड्रेजैन लिया हुआ है इसमें और यह आल ओवर फैदर्स मैंने अलग इसमें बनाया हुआ है और निटिंग मैंने ठाकुर जी की ड्रेस की बहुत सारी वीडियो में बताई हुई है कि कैसे स्टार्टिंग करते हैं इसमें सिर्फ मैं आपको यह फैदर बनाना बता हुए कि आप यह जो मोर का पंक है यह कैसे बनाएंगे तो उसके लिए हमने यह यहां पर यूज की है तीन कलर की उन जो फैदर के लिए यूज की है ब्लू यलो और ग्रीन आप भी मोर वाली उन को इसमें यूज कर सकते हैं तो चलिए आज की वीडियो हमारी स्टार्ट करेंगे फैदर से तो इसके लिए सबसे पहले हम स्टार्टिंग करेंगे यलो बू बनाएंगे और लूप बनाएंगे हम 4 chain का तो simply हम 4 chain लेंगे सबसे starting में 2 3 और 4 इसके बाद जो first chain है इसके अंदर से हम इसको यहां पर stitch chain के साथ में connect कर देंगे अब यह एक हमारे पास लूप हो गया इसके अंदर से हमने feather को start करना है तो इसके अंदर हमने पहले एक chain बनाई और अब हम 8 double crochet इसी लूप के अंदर से निकाल लेंगे 8 double crochet निकालने हैं हमने 8 double crochet इसमें ले लिए 8 double crochet लेने के बाद round को हम mode लेंगे और यहां पर अब हम blue one को connect करेंगे और अब हमने simply half double crochet इसके अंदर से लेना है half double crochet लेने के लिए हमने इस तरह से निकालेंगे यह alone को थोड़ा खीज देंगे और half double crochet को हम एक बार में ही निकालेंगे अब यहां तक यहां जहां तक हमने आठ double crochet लिये हैं यल्लो कलर के वहां पर ही हमने आठों में blue one का half double crochet निकालना है इन आठों में हमने half double crochet निकाल लिया है इसके बाद जिस लूप से हमने एक ही लूप से यल्लो निकाले थे 8 double crochet निकाल दे थे अब वहां पर हम 7 double crochet निकालेंगे blue कलर के अधर साइड में एक तरफ को पीले वाला हो जाएगा दूसरी तरफ को blue वाला हो जाएगा आएगा कर दो साथ डबल क्रोशिया हो गए साथ डबल क्रोशिया के बाद अब हमने यहां पर स्टार्ट किया था इसको और यहां पर ही स्किप चैन के साथ में इसको हम कनेक्ट कर देंगे एक सिंपल चैन बनाएंगे अगेन यहां पर कनेक्ट करेंगे और इसको धागे को हम यहां पर ही छोड़ देंगे अब इसके बाद आप हम इसमें ग्रीन धागर लगाएंगे ग्रीन वूल को कनेक्ट करने के बाद आप हमने ग्रीन उनके यहां पर क्रोश्या बढ़ाने हैं तो सबसे स्टार्टिंग में हम रखेंगे हाफ डवल क्रोश्या रखेंगे बिल्यू धागे को थोड़ा खींज देंगे नेक्ष्ट में दो हाफ डवल क्रोश्या इससे नेक्ष्ट में एक हाफ डवल क्रोश्या और एक डवल क्रोश्या हाफ तो यह एक बार में हो गया इसके नेक्ष्ट में इसी के अंदर हाफ डवल क्रोश्या को पूरा लेंगे और इससे नेक्ष्ट में दो बार डवल क्रोश्या अब यहां से हम काउंट करेंगे एक दो तीन और चार हमने आठ लिये हैं यह इसके अंदर हमने दो बार हाफ डवल क्रोश्या लिया आप इसके बाद दो चैन बनाएंगे और इससे नेक्ष्ट वाले में हम दो बार डवल क्रोश्या लेंगे इससे नेक्ष्ट में भी दो बार डवल क्रोश्या इससे नेक्ष्ट में एक बार हाफ क्रोश्या और एक बार डवल क्रोश्या तो पहला डवल क्रोश्या और दूसरा हाफ डवल क्रोश्या इससे next में दो half double crochet इससे next में 1 half double crochet और इसके बाद सभी में जो अधर की तरफ है सभी के अंदर एक एक बार half double crochet लेंगे अब यहाँ पर ध्यान देंगे जो हमने साथ डबल क्रोशिया यहां पर लिए हुए हैं बिल्यू कलर के तीन इधर और तीन इधर अब जो यह साथवा हैं यहाँ पर हम दो बार हाफ डबल क्रोशिया निकालेंगे एक चैन के अंदर से और बाकी सब में हाप डबल क्रोशिया एक एक बार ही लेंगे यहाँ पर भी हाप डबल क्रोशिया लेंगे और इसको जहां से हमने स्टार्ट किया था उसको स्किप चैन के साथ में इसको यहां पर कनेक्ट कर देंगे इस तरह से पूरा हमारा जो मोर का पंक है तैयार हो जाएगा यहां पर इसको हम अलग कर लेंगे धागे को यह दागे भी अलग कर लेंगे कट करके यह मोर पंक का उपर वाला पार्ट हो गया और यह नीचे वाला यहां पर हमने दो हाफ डबल क्रोशियल यह थे एक ही चैन के अंदर वहां पर अब हम यह जो फैदर है इसमें दिखाए दे रहा होगा यह जो आगे रसी है जिससे हम उसको जोड़ेंगे और इसको बनाएंगे यहां पर कम से कम साथ या आठ चैनों का और जितना भी बड़ा घीरा है घीरे के हिसाब से आप इस चैन की लंबाई रखेंगे और इसके बाद मैंने इसको इसमें क्रोसिया की साथ ही कनेक्ट किया हुआ है तो फैदर हमारा बनके रेडी हो गया है अब मैं आपको बताती हूँ कि जो दूसरा फैदर है उसमें मैंने ग्रीन कलर की यह रसी बनाई है जिसमें यह मैंने बिल्यू कलर की बनाई है एक में ग तो ग्रीन वाली है थोड़ी छोटी रखी है और बिल्यू वाली है थोड़ी बड़ी रखी है क्योंकि फैदर की जो लेयर है मैंने एक को मुझाई पे लगाया है और एक को थोड़ा कम रखा है तो इसी तरह से आप इसको तयार कीजिएगा आपके ठाकुर्जी की बहुत ही सिंपल से स्टेप के साथ ड्रेस तयार हो जाएगे वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट से यह जरूर करें अब इसी के साथ में हम बनाएंगे कैप के लिए हम यहां पर एक लूप बनाएंगे तो यह मेरे ठाकुर्जी की जो ड्रेस है यह तीन और चार नंबर के ठाकु तेरह है यह चौद है इसमें हमने डबल क्रोशिय रखने है इसी लूप के अंदर इसी लूप के अंदर हम तेरह चौद department ओर ने हो होते हैं इसको यहां पर connect करेंगे जो starting में तीन चैन बनाई थी इस तरह से connect करने के बाद धागा change करेंगे धागा हमने मूर वाले ही लेना है सारे यहां पर दो चैन बनाई यलो धागे को थोड़ा खींज देंगे दो चैन बनाने के बाद अब हमने इसमें एक चैन और बनाएंगे अब हमने डबल क्रोश्या निकालने हैं इसके अंदर से हर चैन के अंदर एक एक बार डबल क्रोश्या लेंगे इस तरह से हमने इसमें डबल क्रोश्या ले लिए हैं और यहां पर इसको हम कनेक्ट कर लेंगे कनेक्ट करने के बाद अब हमने इसमें ग्रीन कलर को अड़ करना है ग्रीन कलर को अड़ करने के बाद अब हमने एक चैन बनाएंगे और अब की बार की जो रो रहेगी वो हमारी सिंगल क्रोश्या की रहेगी सिंगल चैन रहेगी हर चैन के अंदर से हमने सिंगल चैन को निकालना है इस तरह से एक-एक सिंगल चैन लेते हुए इस राउंड को भी हम पूरा कर लेंगे ग्रीन राउंड के बाद अब हमने येलो का एक राउंड और लेना है तो इसके लिए सिंगल दो चैन बनाए और सिंगल चैन का ही इसको हम इस राउंड को निकालेंगे सिंगल चैन के साथ ही और इसके बाद कैप की जो फिनिसिंग है वो खतम हो जाएगी लेकिन डिजाइन है जो उसके बाद स्टार्ट होगा इसके बाद अब यहां पर हमने इसको कनेक्ट कर दिया इसके बाद आब हमने रिसमिस दोचैन बनानी है और दोचैन बनाने के बाद इसको हमने यहां कनेक्ट करना है उपर की तरफ blue वाले राउन में तो ब्लू वाले राउंड में हम इसको कहां कनेक्ट करेंगे जो इसके जैस्ट उपर है थोड़ा टेड़ा रखेंगे यहां पर इसको कनेक्ट करेंगे इस तरह से फिर से दो चैन बनाएंगे और दूसरी साइड में लाते हुए इसको यहां पर हम कनेक्ट करेंगे एक और दो चैन बीच में स्किप करनी है और फिर से इसको यहां पर हम स्किप चैन से ही कनेक्ट करेंगे अब इसके बाद इसमें हमने बनाने है एक तरफ तीन डवल क्रोश्य लेने है तीन डबल क्रोश्या होगे फिर दो चैन बनाएंगे और अगें दूसरी तरफ जो हमने यहाँ पर इधर को लिया है उसमें दूसरी तरफ को फिर से तीन डबल क्रोश्या बनाएंगे तीन डबल क्रोश्या के बाद इसको हम एक चैन बनाएंगे और इसको जहां से हमने स्टाइट किया था वहाँ पर ही इसको बंद कर देंगे और धागे को निकाल देंगे तो यह मुकुट वाले डिजैन स्टार्ट हो गया है अभी हमने धागों को कटनिंग किया है तो यहीं की यहीं हम इन धागों को जोड लेंगे तो सबसे फर्स्ट में हम जोड़ेंगे यहां पर ब्लू कलर का जहां पर हमने एंड किया है वहां पर ही ब्लू कलर की चैन स्टार्ट करेंगे सिंपल एक चैन और उसके बाद सिंगल चैन के साथ में इसको हमने पूरे में निकालना है अब जहां पर डबल क्रोशिया हमने यहां पर दो चैन बनाए थे वहां पर हमने पहले तो एक सिंगल चैन लेनी है उसके बाद दो चैन बनानी है फिर से सिंगल क्रोशिया निकलना है और फिर हर एक में एक एक बाद क्रोशिया निकालते हुए इस राउंड को पूरा और नीचे की तरफ जहां से हमने पिंक कलर को जोड़ा था यलो कलर को जोड़ा था वहां पे ही एक चैन बना के इसको धागे को निकाल देंगे अब इसके बाद ग्रीन कलर के डिजैन आएगा तो ग्रीन कलर के लिए हमने फिर से यहां से ही स्टार्टिंग करनी है जहां से हमने बिल्यू को लगाया है एक सिंगल चैन बनाएंगे इसके बाद सभी के अंदर हाफ डवल क्रोशिय लेना है अब हमने एक बार स्टार्टिंग में दूसरे में दो बार हाफ डवल क्रोशिय और इसके बाद अब हमने एक बार हाफ डवल क्रोशिय लिया एक पूरा इसके बाद नेक्स्ट में एक डवल क्रोशिय और इसके अंदर फिर से हमने एक बार और डवल क्रोशिय लेना है अब हमारा सेंटर पॉइंट आएगा जहां पे हमने दो चैन बना रखी है अब यहां पे हमने दो बार डवल क्रोशिय लेना है फिर दो चैन बनानी है और फिर से यहां इसी लूप के अंदर ही हमने दो बार डवल क्रोशिय और लेना है चाहे तो आप यहां पे मोर पंक को भी सैट कर सकते हैं अगर आप से यह ना बन पाए तो दो डबल क्रोश्य होगे इसके बाद यहाँ पे हमने दो डबल क्रोश्य एक की चैन के अंदर से लेने हैं इसके बाद एक डबल क्रोश्य जैसा हमने इधर की तरफ लिया है ऐसे ही हम यहाँ पे भी लेंगे हाफ डबल क्रोश्य हाप डबल क्रोशिय, एक सिंगल क्रोशिय और एक सिंगल चैन, चैन के साथ मैं इसको यहाँ पर हम पॉइंट पर कनेक्ट कर देंगे यह हमारा मोरपंक का जो हमारे ठाकुर्जी का हैट है वो बनके रैडी है एक सिंगल चैन बनाएंगे और धागे को कट कर देंगे अब जो यह धागे निकल गए हैं इनको हम पीछे की तरफ लेके आएंगे क्रोशिया से निकाल लेंगे यह देखिए जो ठाकुर्जी की कैप है वो एकदम से रैडी है टेड़े उसमें आप इसमें कोई मोती जैसे मैंने इसमें डेकोरेशन कर रखिए इसी तरह से भी आप इसमें कर सकते हैं और इसको हम सेंटर पॉइंट पे पीछे की तरफ से जो हमारे पास यह धागे हैं उनी से कनेक्ट कर देंगे दागे को यहां से निकालेंगे जहां बिल्यू धागा है बिल्यू धागे से यहां से स्विंग की हेल्प से आप इसको इजिली कर सकते हैं मेरे पास यह धागे हैं इसमें कर दोंगी यहां पर मोतियों से मैंने इसको सजा लिया हैं तो आप भी अपने ठाकुर्जी के लिए ज़रूर यह ट्राइ कीजिएगा ड्रेस बहुत ही प्यारी है किसी भी आपकेशन पर आप अपने ठाकुर्जी को बहुत ही खुपसूरा सा सजा सकते हैं अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक कमेंट सेयर करना ना भूलें और इस तरह की नईने वीडियों के लिए मेरे चैनल स्माटर गहरी को सबसाइब करना ना भूलें राधे राधे